नमस्कार। थर्ड सेमेस्टर की फ़र्स्ट यूनिट सारे वीडियो उसके अपलोड हो चुके हैं और आज मैं उसके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस अपलोड कर रही हूँ। हमारे यहाँ जो एग्ज़ाम होगा अभी क्लियर नहीं हुआ है कि वो डिस्क्रिप्टिव होगा या ऑब्जेक्टिव होगा। दूसरी जो यूनिवर्सिटीज़ हैं for example Raja Mahendra Pratap Singh university उसका आ चुका है कि ऑब्जेक्टिव होगा वहाँ पर एग्ज़ाम। तो चलिए, अगर अपने यहाँ डिस्क्रिप्टिव भी होता है तो कुछ क्वेश्चंस तो उसमें ऑब्जेक्टिव रहते ही हैं। जो फ़र्स्ट सेक्शन होता है उसमें very short answer type questions या फिर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस इंक्लूडेड रहते हैं, तो अपने लिए भी यूज़फुल हैं। शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है हु रोट पोइटिक्स. पोइटिक्स किसने लिखा? तो उसका आंसर जो चार ऑप्शंस हैं प्लेटो, सोक्रेटिस, अरिस्टोटल और एस्काइलस में से सही जवाब है हमारा पोइटिक्स। आंसर दे ही रखा है बुक में। Aristotle declares that plot is, Aristotle ये घोषणा करता है कि प्लॉट क्या है, सोल ऑफ ट्रेजेडी, ट्रेजेडी की आत्मा है। What according to Aristotle is the aim of a successful tragedy. Aristotle के अनुसार एक सफल ट्रेजेडी का उद्देश्य क्या है? तो एक सफल ट्रेजेडी का उद्देश्य है कैथार्सिस। कैथार्सिस के बारे में आ, मैं कई बार बता भी चुकी हूँ। Arousal of the feelings of pity and fear. एक बड़ा सा वीडियो अपलोड करूँगी एमए वालों के लिए, अभी टाइम नहीं है, कोशिश करूँगी जल्दी। तो कैथार्सिस का मतलब क्या होता है? Arousal of the feelings of pity and fear. अभी आप इतना ही याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है what type of drama has Aristotle completely rejected. यानी अरिस्टोटल ने किस प्रकार के drama को पूरी तरीके से रिजेक्ट किया है? तो अरिस्टोटल ने ट्रेजी कॉमेडी को बिल्कुल रिजेक्ट किया है। ट्रेजेडी हो तो ट्रेजेडी हो, कॉमेडी हो तो कॉमेडी हो, दोनों का मिक्सचर नहीं होना चाहिए, ये अरिस्टोटल को बिल्कुल पसंद नहीं है। तो यहाँ हमारा जवाब होगा B, tragi comedy. How many constituents are there in a tragedy. एक ट्रेजेडी में कितने कंस्टिट्यूएंट्स होते हैं, कितने पार्ट्स होते हैं? तो एक ट्रेजेडी के सिक्स पार्ट्स होते हैं, उनको आप चाहें तो याद कर लें, आ, कभी पूछे भी जा सकते हैं। Plot, character, diction, thought, spectacle, song, इस तरीके से रट्टा मार लीजिए या फिर नोट कर लीजिए अपनी नोटबुक में। आ, मैंने क्या क्या बताया? Plot, character, diction, thought, spectacle, song. तीन चार बार ऐसे ही बोलिए, plot, character, diction, thought, spectacle, song. ये सिक्स एलिमेंट्स होते हैं ट्रेजेडी के।
नेक्स्ट क्वेश्चन है who is Dionysus Dionysus कौन है? कल मैंने ग्रीक drama पर वीडियो अपलोड किया था। अगर आपने देखा होगा तो आपको याद होगा कि डियोनिसस कौन था? ग्रीक गॉड ऑफ़ वाइन यानी यूनानी देवता था शराब का। इसके, इसको मनाने के लिए इसकी पूजा करने के लिए एक त्यौहार मनाया जाता था और वहाँ पर ट्रेजेडीज दिखाई जाती थी। तो ग्रीक गॉड ऑफ़ वाइन था Dionysus. Who wrote Oedipus Rex Oedipus Rex किसने लिखा है? सोफोक्लीज ने लिखा है। कल ग्रीक drama जब मैंने पढ़ाया था तो इसकी बात कही गई थी, ये सारी चीज़ें मैंने बताई थी ग्रीक drama वाले वीडियो में। What is trilogy trilogy क्या है? थ्री ट्रेजिडीज तीन ट्रेजिडीज दिखाई जाती थी। मतलब एक राइटर को तीन ट्रेजेडी और एक कॉमेडी लिखनी होती थी, दिखानी होती थी। एक कंपटीशन होता था डियोनिसस के सम्मान में जो फेस्टिवल मनाया जाता था, वहाँ पर ट्रेजेडीज का कंपटीशन होता था। तो एक राइटर जिसका मन करता था वो ट्रायोलॉजी लिख देता था, यानी जो तीन ट्रेजेडी इंटरकनेक्टेड होती थी आपस में तो वो ट्रायोलॉजी कहलाता था। What is हैमर्टिया बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, कुछ लोग इसको हेमर्शिया बोलते हैं और आप हेमर्टिया बोलिए, हेमर्टिया बेटर प्रोनाउंसिएशन है इसका। तो इसका जो ट्रांसलेशन है वो error in judgement actual translation है। वैसे इंग्लिश में हम इसको, इंग्लिश drama में हम इसको फेटल फ्लॉ, ट्रेजिक फ्लॉ, है ना, एक जो मेन कैरेक्टर है प्रोटेगोनिस्ट, उसके कैरेक्टर में पाई जाने वाली वीकनेस फेटल फ्लॉ या ट्रेजिक फ्लॉ कहलाती है। ग्रीक drama में ये हेमर्टिया था और उसका मतलब था एरर इन जजमेंट, यानी जजमेंट में एरर हो जाती है, गलती हो जाती है। मैंने आ, कल ग्रीक drama पर जब वीडियो अपलोड किया था तो मैंने आपको इडिपस रेक्स की कहानी भी सुनाई थी उसमें। तो वहाँ उसकी एरर ऑफ जजमेंट क्या थी, उसको पहले कंफर्म करना चाहिए था। उसके जजमेंट में ये एरर हुई कि उसको वापस अपने घर जाना चाहिए था और पता लगाना चाहिए था कि भाई सच्चाई क्या है। बिना सच्चाई पता लगाए वो अपना घर छोड़कर भाग गया और गलती से वहीं पहुँच गया जो उसका बर्थ प्लेस था और असली बाप को उसने मार डाला और असली माँ से शादी कर ली। तो ये उसका एरर इन जजमेंट था, यानी डिसीजन लेने में उससे गलती हुई। और जब ओरेकल ने ये कह दिया था कि तुम अपने बाप को मारोगे, माँ से शादी करोगे, तो उसको थोड़ा सा अलर्ट रहना चाहिए था। किसी बुजुर्ग की हत्या नहीं करनी चाहिए थी अपने से बड़े आदमी के, क्योंकि बाप अगर होगा तो ऑब्वियसली उम्र में उससे बड़ा होगा, तो उसको ये ध्यान रखना चाहिए था कि मैं ज़िंदगी में कभी अपने से बड़े उम्र वाले व्यक्ति को नहीं मारूँगा या अपने से उम्र में बड़ी औरत से शादी नहीं करूँगा, ऐसा उसको सोचना चाहिए था ना, डिसीजन लेना चाहिए था। तो ये इसका एरर इन जजमेंट रहा। तो ये सब क्या कहलाता है, हेमर्टिया कहलाता है, और इसी की वजह से सारी ट्रेजेडी होती है।
ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। What does Aristotle mean by peripeteia? तो एरिस्टोटल ने एक टर्म यूज किया है पेरीपेटिया, इसका पेरीपेशिया भी बोलते हैं इसको। तो पेरीपेशिया का मतलब क्या है? इसका मतलब होता है सडन चेंज इन फॉर्च्यून, यानी reversal of situation. Situation reverse में जाने लगती है। जैसे इडिपस रेक्स को जैसे ही पता चलता है सब कुछ अच्छा जा रहा था, आ, सब कुछ ठीक चल रहा था, उसने अच्छी खासी जोकास्टा से शादी कर ली, बच्चे हो गए और राज कर रहा है मजे से, लेकिन जब सडनली उसको पता चलता है कि जिससे उसने शादी की है वो उसकी रियल माँ है, तो वहाँ से रिवर्सल ऑफ सिचुएशन शुरू हो जाता है, है ना। तो वो क्या कहलाता है? पेरीपेटिया, रिवर्सल ऑफ सिचुएशन। तो इसको आप सडन चेंज इन फॉर्च्यून कह सकते हैं या फिर रिवर्सल ऑफ सिचुएशन कह सकते हैं, और उसके लिए ग्रीक टर्म है पेरीपेटिया, इसको आपको याद रखना है। फिर है how many types of plots are there, कितने प्रकार के प्लॉट हैं? दो प्रकार के हैं अकॉर्डिंग टू एरिस्टोटल, सिंपल और कॉम्प्लेक्स। फिर है there is an imitation, tragedy is an imitation of a serious action, है ना। uh, ये काफ़ी लंबी डेफिनेशन है ट्रेजेडी की जो पोइटिक्स में दी है एरिस्टोटल ने। अभी आपको उसको तो याद नहीं करना है, एमए में जब आएँगे तब तो आपको रटनी पड़ेगी वो लंबी सी definition, tragedy is an imitation of an action that is serious, complete and of a certain magnitude, काफ़ी लंबी है और एंड में वो कैथार्सिस पे जाके ख़त्म होती है। तो अभी आपको इतना जानना है कि tragedy is an imitation of a serious action. फिर है who wrote frogs, तो इसके बारे में कल भी चर्चा हुई थी ग्रीक drama जब बताया था मैंने। तो फ्रॉग्स किसने लिखा है? अरिस्टोफेन्स ने लिखा है। Who wrote the seven against Thebes, तो द सेवन अगेंस्ट थीब्स किसने लिखा है? कल का वीडियो देखा होगा तो याद होगा आपको कि ये एस्काइलस ने लिखा है। सही जवाब होगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है who wrote the Trojan woman. Trojan, देखिए यहाँ भी स्पेलिंग इन्होंने बुक वाले ने गलती लिख रखी है, तो ट्रोज T R O J A N, तो ये किसने लिखा है? बी यानी कि यूरिपिडीज ने लिखा है। कल आपको बताए थे एस्काइलस के प्लेज के नाम बताए थे और यूरिपिडीज के प्लेज के नाम बताए थे, सोफोक्लीज के प्लेज के नाम भी बताए थे, तो उतने तो आपने याद कर लिए होंगे, मुझे उम्मीद है आपने नोट कर लिए होंगे कहीं नोटबुक में। Which is the first English tragedy, पहली अंग्रेजी की ट्रेजेडी कौन सी है? वो गोरबोडक है। तो ये आपको याद रखना है, गोरबोडक पहली इंग्लिश ट्रेजेडी है। अच्छा, इसको फेरेक्स पोरेक्स भी बोलते हैं, दो भाई आपस में लड़ मरते हैं, फेरेक्स पोरेक्स। फिर है which is the first English comedy, तो पहली इंग्लिश कॉमेडी कौन सी है? ये है गेमर गर्टन्स नीडल।
है ना, इसको याद कर लीजिएगा। फिर है who wrote the Spanish tragedy Spanish tragedy किसने लिखी? टॉमस किड ने लिखी है। फिर miracle plays narrate miracle plays में किस चीज़ का वर्णन होता है? The lives of saints यानी संत लोगों ने जो उनके जीवन बताए जाते हैं। संत लोग अपने लाइफ में बहुत सारे मिरेकल्स करते हैं ना, उसको छू के सही कर दिया उसके बीमारी सही कर दी तो इस तरीके के मिरेकल्स संत लोग करते हैं। तो संतों के जीवन से संबंधित जो नाटक हैं वो मिरेकल प्लेज हैं। मिस्ट्री प्लेज पर यहाँ क्वेश्चन नहीं है तो आप वो भी नोट कर लीजिए अपनी नोटबुक में कि जो मिस्ट्री प्लेज हैं उनमें बाइबल की स्टोरीज पर बेस्ड नाटक होता है है ना। मैंने वैसे मिस्ट्री प्लेज, मिरेकल प्लेज इन पर एक वीडियो अलग से अपलोड किया है, मॉरलिटी प्लेज, इंटरल्यूड, इन सबको एक वीडियो में मैंने इंक्लूड किया है। आप चाहें तो वो वीडियो देख लीजिएगा, और नहीं तो कम से कम इतना नोट कर लीजिए, क्योंकि यहाँ मुझे कहीं भी क्वेश्चन दिख नहीं रहा कि इन्होंने मिस्ट्री प्लेज पर कोई क्वेश्चन बनाया हो, ऑब्जेक्टिव नहीं है। तो मिस्ट्री प्लेज के बारे में आप नोट कर लीजिए कि मिस्ट्री प्लेज वो नाटक हैं जो बाइबल की स्टोरीज पर आधारित हैं। और मॉरलिटी प्लेज में क्या होता है कि जैसे लव है, काइंडनेस है, एंगर है, ये सब कैरेक्टर्स के रूप में स्टेज पर आते हैं, है ना। जैसे लव है आप देख नहीं सकते, काइंडनेस है आप देख नहीं सकते, या फिर एंगर है आप देख नहीं सकते, महसूस ही तो कर सकते हैं इन चीज़ों को। लेकिन जब ये फीलिंग्स चलती फिरती नज़र आती हैं स्टेज पर, तो वो नाटक क्या कहलाता है? मॉरलिटी प्ले कहलाता है। ठीक है, नोट कर लीजिएगा। फिर आगे बढ़ते हैं हम। How many cycles were in England? England में आ, कितनी साइकिल्स थी? आ, अब साइकिल्स क्या थी वो मैं एक वीडियो और सोच अपलोड करूंगी, कोशिश करूंगी तो उसमें इनके बारे में बताऊंगी, लेकिन अभी आप ये याद कर लीजिए कि फोर साइकिल्स थी। फिर who is not among university wits? University wits पर मैंने अलग से एक वीडियो अपलोड किया हुआ है, आप चाहें तो उसको देख सकते हैं। और उस उस वीडियो को जब आप देख लेंगे तो यूनिवर्सिटी विट्स के बारे में आपको पता चल जाएगा, उनके नाम मालूम पड़ जाएंगे कि कौन कौन सी यूनिवर्सिटी विट्स हैं। जब आपको ये पता होगा कि यूनिवर्सिटी विट्स कौन कौन से हैं तो आप ऑब्वियसली पहचान लेंगे कि कौन सा यूनिवर्सिटी विट नहीं है। ठीक है, अब यहाँ पर जो नाम दिए हैं मार्लो, रॉबर्ट ग्रीन और थॉमस किड और शेक्सपियर, तो इनमें से शेक्सपियर यूनिवर्सिटी विट नहीं है, लेकिन आपको यहाँ किसी और का भी नाम दिया जा सकता था, है ना। मान लीजिए विलियम कॉन्ग्रीव का नाम दे दिया जाता या बेन जॉनसन का नाम दे दिया जाता, और आपको पता ही नहीं है कि यूनिवर्सिटी विट्स कौन कौन से हैं, तो आपके लिए ये जानना जरूरी है ऐसे क्वेश्चन का जवाब देने के लिए कि आखिर यूनिवर्सिटी विट्स हैं कौन कौन से, तो वो वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा आप। फिर है who wrote Antony and Cleopatra? Antony and Cleopatra किसने लिखा है? विलियम शेक्सपियर ने लिखा है। बहुत खूबसूरत ट्रेजेडी है, कभी वक्त मिले तो पढ़िएगा।
वक्त मिलने पर मैं भी उसको अपलोड करूँगी, अभी तो नहीं। Who wrote Doctor Faustus? Doctor Faustus बहुत बेहतरीन ट्रेजेडी है और ये मैंने पूरी अपलोड की है और ये क्रिस्टोफर मार्लो ने लिखी है, तो जवाब हमारा होगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है which play is not written by Shakespeare. इनमें से कौन सा नाटक शेक्सपियर ने नहीं लिखा है? As you like it, the Jew of Malta, Othello, Macbeth. तो as you like it, Othello, Macbeth तीनों ही ये नाटक आप मेरे साथ पढ़ चुके हैं, तीनों मैंने अपलोड किए हैं, तो आपको पता ही है कि ये तीनों तो शेक्सपियर के हैं, लेकिन द ज्यू ऑफ माल्टा मैंने अपलोड भी नहीं किया है और ये शेक्सपियर का है भी नहीं, तो आपने पहचान ही लिया होगा। फिर which is not a tragedy by Shakespeare among following plays. ये जो नीचे नाटक नाम दिए हुए हैं इनमें से कौन सी शेक्सपियर की नहीं है? मैकबेथ शेक्सपियर का है, एंटनी क्लियोपेट्रा मैकबेथ का है, हेमलेट मैकबेथ का है, द मर्चेंट ऑफ वेनिस भी मैकबेथ का है। ओ सॉरी, मैं क्या बोल रही हूँ, शेक्सपियर का है। ये सारे जो ड्रामाज हैं शेक्सपियर के हैं, लेकिन हमसे पूछा क्या गया है भाई, which is not a tragedy, इनमें से कौन सा ट्रेजेडी नहीं है? तो मर्चेंट ऑफ वेनिस ट्रेजेडी नहीं है। मर्चेंट ऑफ वेनिस क्या है? एक ट्रेजी कॉमेडी है। ट्रेजेडी होते होते कॉमेडी हो जाती है। ये पूर, ये तो पूरा मैंने अपलोड किया हुआ है। मैकबेथ भी अपलोडेड है, हेमलेट चल रहा है, एंटनी क्लियोपेट्रा फिर कभी। Who wrote John, who was John Galsworthy? John Galsworthy कौन थे? A writer and social reformer, एक लेखक और समाज सुधारक, अ प्रॉब्लम प्ले राइटर, एक प्रॉब्लम प्ले लिखने वाले लेखक, दोनों ही इनके बारे में सही हैं। फिर है how many rasas are described in Natyashastra. Natyashastra में कितने रस का वर्णन किया गया है? तो नाट्यशास्त्र में आठ रस बताए गए हैं, हालाँकि नौ रस हैं, बाद में जोड़ा गया है एक रस। मैंने एक बहुत बड़ा वीडियो इस पर बनाया है, ढाई घंटे का वीडियो होगा कम से कम, जहाँ तक मुझे याद है दो घंटे का तो होगा ही रस थियरी पर, बहुत वाइड थियरी है। तो अगर आपका इंटरेस्ट हो रस थियरी नाट्यशास्त्र की जानने में तो उस वीडियो को देख लीजिएगा, वरना अभी आपके लिए इतना जानना काफ़ी है कि नाट्यशास्त्र में आठ रस बताए गए हैं। फिर है who wrote Natyashastra. Natyashastra लिखा किसने, ये जानना तो आपके लिए बहुत ज़रूरी है, है ना। हमारे इंडिया की बहुत ही इम्पोर्टेंट बुक है, नाटक की थियरी पर लिखी गई। पोइटिक्स अरिस्टोटल की को आ, सारी दुनिया पढ़ती है, जानती है, लेकिन नाट्यशास्त्र उससे कहीं आगे और कहीं बेहतरीन तरीके से लिखा हुआ ग्रंथ है। आ, लेकिन हम तो अपनी चीज़ों का प्रचार नहीं कर पाते ना, हमारे पास बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें हैं लेकिन हम उनका प्रचार ही नहीं कर पाते दुनिया में। तो अरिस्टोटल की पोइटिक्स को सारी दुनिया जानती है, हमारे नाट्यशास्त्र को तो हम ही पढ़ते हैं। आ, तो हमारा जो नाट्यशास्त्र है वो भरत मुनि ने लिखा है।
फिर who compose the first chapter of Natyashastra? Natyashastra का पहला चैप्टर किसने लिखा? लॉर्ड ब्रह्मा ने। आ, तो अब भाई अब तो ये किंवदंतियाँ हैं, आप कहेंगे कि ब्रह्मा ने कैसे लिखा, विश्वास तो कीजिए आप कि नाट्यशास्त्र का पहला चैप्टर लॉर्ड ब्रह्मा ने लिखा, ऐसा वहाँ मेंशन्ड है। How many types of plots are described in Natyashastra? Natyashastra में किस, कितने प्रकार के प्लॉट डिस्क्राइब किए गए हैं, वर्णन किया गया है? नाट्यशास्त्र में एक, दो, तीन, चार, नहीं, दो ही प्रकार के प्लॉट का वर्णन है और मैंने आपके लिए नोट भी कर दिए यहाँ पर। आ, एक प्रकार है प्रिंसिपल और दूसरा है सब्सिडियरी, और उसमें जो लिखा हुआ है पहला प्रकार आधिकारिक, प्रिंसिपल यानी कि आधिकारिक, तो नाट्यशास्त्र में जो लिखा हुआ है वो आधिकारिक और दूसरा प्रासंगिक। तो प्रिंसिपल आधिकारिक और सब्सिडियरी प्रासंगिक, ये दो प्रकार के प्लॉट नाट्यशास्त्र में बताए गए हैं। फिर हम आगे बढ़ते हैं, what is exposition? Exposition क्या है? The key point of the play. फिर who wrote the Duchess of Malfi? बहुत फेमस प्ले है और बहुत अच्छा प्ले है, वक्त मिलने पर अपलोड करूंगी, लेकिन अभी इतना जान लीजिए कि ये जॉन वेबस्टर की लिखी हुई ट्रेजेडी है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है who popularise the heroic tragedy? Heroic tragedy किसने लोकप्रिय बनाई? तो इसका जवाब है Dryden. Who wrote every man in his humour? किसने लिखा? इसका सही जवाब है Ben Jonson. Humour refers to blank space fluids of the human body. Humour जो बताता है वो क्या बताता है? चार फ्लूइड बताता है ह्यूमन बॉडी के। फिर है इन विच पीरियड, किस पीरियड में the comedy of manners was developed? Comedy of manners विकसित हुई, uh, तो वो रेस्टोरेशन पीरियड में, इसको रेस्टोरेशन कॉमेडी भी बोलते हैं ना, सिक्सटीन सिक्सटी में रेस्टोर हुई मोनार्की इंग्लैंड में। इससे पहले ओलिवर क्रोमवेल का शासन था, चार्ल्स फर्स्ट को फांसी दी गई सिक्सटीन फोर्टी नाइन में, सोलह सौ उनचास में चार्ल्स फर्स्ट को फांसी दी गई और फिर Oliver Cromwell ruler Lord protector नाम से इंग्लैंड की का लॉर्ड प्रोटेक्टर रहा, तो कोई राजा नहीं रहा इस बीच। 1660 में चार्ल्स सेकंड गद्दी पर बैठा, तो उसको कहते हैं रेस्टोरेशन पीरियड, है ना, रीस्टोर हुई मोनार्की इंग्लैंड में। तो कॉमेडी ऑफ मैनर्स को रेस्टोरेशन कॉमेडी भी कहते हैं क्योंकि ये रेस्टोरेशन पीरियड में लिखी गई। फिर है what was the chief component of the sentimental comedy? Sentimental comedy का मुख्य तत्व क्या है? वो है पैथोस, करुणा। हिंदी में इसको क्या बोलेंगे? करुणा, रहम।
Which type of play is the Hairy Ape? Hairy Ape किस प्रकार का नाटक है? ये एक एक्सप्रेशनिस्ट drama है। Who wrote Morning Becomes Electra? Morning Becomes Electra लिखा यूजेन ओ नील ने। फिर who founded the Drama of Ideas? Drama of Ideas की स्थापना किसने की? बर्नार्ड शॉ ने। आ, उसका Arms of the Arms and the Man आप मेरे साथ पढ़ चुके हैं। What is the closet drama? Closet drama क्या है? Not intended for stage, यानी ये स्टेज के लिए नहीं है, इसको आपको घर में बैठ के आराम से पढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन है who wrote Waiting for the Godot? Waiting for the Godot किसने लिखा है? सैम्यूल बेकेट ने लिखा है। बहुत फेमस नाटक है। और ये किस प्रकार का नाटक है? थिएटर ऑफ द एब्सर्ड, या फिर आप कहें एब्सर्डिस्ट drama है। ये सबसे ज़्यादा famous absurdist drama Waiting for the Godot है। What is the theme of Justice? Justice बड़ा फेमस drama है, किसने लिखा है? ये जॉन गोल्सवर्दी ने लिखा है। प्रॉब्लम प्ले है और यहाँ इसकी थीम क्या है? जुडिशियल सिस्टम ऑफ इंग्लैंड, यानी इंग्लैंड का जो न्याय व्यवस्था है वो थीम है। और पिटिएबल कंडीशन ऑफ प्रिजन्स, वहाँ की जेलों की जो दुर, दुर्दशा है, बुरी कंडीशन है, वो यहाँ पर दिखाई गई है। Who wrote the Murder in the Cathedral? The Murder in the Cathedral नाटक किसने लिखा है? टी एस इलियट ने लिखा है। Which play is not written by Bernard Shaw? इनमें से कौन सा नाटक बर्नार्ड शॉ ने लिख, नहीं लिखा है? Man and the Superman Bernard Shaw का है, कैंडिडा बर्नार्ड शॉ का है, Arms and the Man Bernard Shaw का है, लेकिन सिल्वर बॉक्स बर्नार्ड शॉ का नहीं है। अब बर्नार्ड शॉ का नहीं है तो फिर है किसका भाई? ये भी जानना आपके लिए जरूरी है ना। ये लिखा है उन्होंने ही जिन्होंने जस्टिस लिखा है। अभी मैंने आपको ऊपर इनका नाम भी बताया था। जस्टिस किसने लिखा था? जॉन गोल्सवर्दी ने, और उन्होंने ही ये सिल्वर बॉक्स भी लिखा है। ये भी एक प्रॉब्लम प्ले है, ठीक है। ये एक और बुक है, इसमें से और थोड़े से क्वेश्चन देख लेते हैं। आ, पहला है the concept of Greek tragedy was derived from the word Republics, Plato's Republic. अच्छा, फ्रॉम the work होना चाहिए, ये वर्ड गलत दिया हुआ है और अभी हम इसके बारे में डिस्कस भी कर चुके हैं, तो आपको याद ही है ग्रीक drama पर हमने एक वीडियो भी अलग से बनाया। तो ये अरिस्टोटल की पोइटिक्स बुक है, वहाँ से लिया गया है। ये वर्ड की जगह वर्क होगा। मैच the following, इनको मैच करना है। अच्छा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि इसमें कई टर्म्स एक साथ दे दिए गए आपको, जो कि जानना ज़रूरी है। ट्रेजिक हीरो, हेमर्टिया, पेरीपेशिया, एनाग्नोसिस और कैथार्सिस, इन सब के बारे में आपको जानना बहुत ज़रूरी है। ये सारे टर्म्स अरिस्टोटल की पोइटिक्स में हैं। पोइटिक्स आपको अगर वक्त मिले तो एक बार ज़रूर पढ़ लीजिए। मैंने 40 वीडियो अपलोड किए हैं, 20 हिंदी में, 20 इंग्लिश में।
बीस चैप्टर उसके अपलोड किए हैं, ट्वेंटी सिक्स चैप्टर्स हैं टोटल। तो अब ये देखिए ट्रेजिक हीरो, इस ये मैच होगा बी से, the protagonist of a tragedy, tragedy का मुख्य पात्र होता है। हेमर्टिया ई से मैच होगा, अ डिफेक्ट और एरर इन जजमेंट, अभी आपको बताई था। पेरीपेटिया या पेरीपेशिया ये डी से मैच होगा, sudden change in the fortune यानी रिवर्सल ऑफ सिचुएशन। और एनाग्नोसिस सी से मैच होगा, रिकग्निशन ऑफ द ट्रुथ, ये अभी तक आपने नहीं पढ़ा है। एनाग्नोसिस माने जब सच्चाई पता चलती है हीरो को, जैसे इडिपस रेक्स में इडिपस को पता चली ना सच्चाई, तो वो एनाग्नोसिस कहलाएगा। रिकग्निशन ऑफ ट्रुथ, सच्चाई का की पहचान, रिकग्नाइज माने पहचानना होता है, रिकग्निशन पहचान, ऑफ ट्रुथ सच्चाई की। फिर कैथार्सिस, ये बड़ा इंपॉर्टेंट टर्म है और ये ए से मैच होगा, परगेशन ऑफ इमोशन। परगेशन माने होता है शुद्धिकरण, ऑफ इमोशन भावनाओं का, और वो कौन सी भावनाएं हैं जिनका परगेशन होता है? पिटी एंड फियर। ये दोनों आपको नोट करके रखनी है, वीडियो पॉज करके अपनी नोटबुक में ज़रूर नोट कर लीजिएगा कि कैथार्सिस में जो शुद्धिकरण होता है दो भावनाओं का होता है, वो दो भावनाएं कौन सी हैं? पिटी एंड फियर। आपके लिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इस तरीके से भी आ सकता है कि वो दो कौन सी भावनाएं हैं, और आपको वो दे देंगे जैसे एंगर और लव दे देंगे, वो भी तो भावनाएं हैं, एंगर, लव, काइंडनेस, क्रूअल्टी। तो आपको याद रखना है कि पिटी एंड फियर का परगेशन होता है। फिर which of the following is called the soul of drama, ये पहले भी बात आ चुकी है, प्लॉट, यानी प्लॉट को सोल ऑफ drama कहा जाता है। drama की आत्मा क्या है? प्लॉट, कहानी। प्लॉट माने वो कहानी होती है, सीक्वेंस ऑफ इंसिडेंट्स कहलाता है इसको। प्लॉट का जो एक्सप्लेनेशन आपको देना है तो सीक्वेंस ऑफ इंसिडेंट्स। फिर है according to Aristotle we can have tragedy without which of the following parts. ये बहुत ज़रूरी है आपके लिए जानना कि इनमें से कौन सा पार्ट ऐसा है। ट्रेजेडी के अभी मैंने सिक्स एलिमेंट्स बताए थे ना, तो उन सिक्स एलिमेंट्स में से आ, क्या कहता है अरिस्टोटल कि इनमें से किसके बिना ट्रेजेडी हो सकती है। आ, अब सोल तो प्लॉट है, आत्मा प्लॉट है, आत्मा के बिना तो कोई चीज़ हो ही नहीं सकती ना। तो अरिस्टोटल का ये कहना है कि प्लॉट के बिना ट्रेजेडी नहीं हो सकती, लेकिन कैरेक्टर के बिना हो सकती है, है ना। तो आपको कैरेक्टर याद रखना है कि कैरेक्टर के बिना ट्रेजेडी हो सकती है, ये अरिस्टोटल ने कहा है, प्लॉट के बिना नहीं हो सकती क्योंकि वो तो आत्मा है। अब ये अगला फिफ्थ क्वेश्चन, ये भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ भी आपको एक साथ पांच चीज़ें दे दी और बहुत इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं ये पांचों। Exposition, rising action, climax, falling action और रिजोल्यूशन। एक्सपोजिशन क्या है? ये बी से मैच करेंगे हम, the beginning of the story. Rising action क्या है? ए से मैच करेंगे, the main character faces a series of conflicts. यहाँ राइजिंग एक्शन में जो मेन कैरेक्टर है वो एक सीरीज मतलब लगातार कॉन्फ्लिक्ट्स को फेस करता है।
फिर क्लाइमैक्स हम कहाँ मैच करेंगे? डी से मैच करेंगे, the turning point of the story. फिर फॉलिंग एक्शन हम कहाँ मैच करेंगे? सी से, action that lead, actions that lead towards the end of the story. फिर रिजोल्यूशन है, ये हम मैच करेंगे ई से, the end of the story. Sixth question है, which among the following is not a classical tragedy playwright, यानी क्लासिकल ट्रेजेडी प्ले राइट यानी कि ग्रीक और रोमन राइटर्स को क्लासिकल राइटर्स बोला जाता है। तो आपने ग्रीक drama पढ़ ही लिया मेरे साथ, अब आप पहचान सकते हैं अगर वो वीडियो आपने देखा है तो इनमें से कौन सा नहीं है। Thomas Kyd, Aeschylus, Sophocles, Euripides. Aeschylus, Sophocles, Euripides, इन तीनों के नाम वहां आए थे ग्रीक drama में, लेकिन थॉमस किड ये तो इंग्लिश राइटर है, आ, तो ये सही जवाब होगा। Who is the writer of Gorboduc? Gorboduc किसने लिखी है? ये टॉमस सैकविले और टॉमस नॉर्टन। अभी इसका जिक्र भी हुआ था। क्या है ये? फर्स्ट ट्रेजेडी है, फर्स्ट इंग्लिश ट्रेजेडी। तो इसको लिखा किसने है? टॉमस सैकविले और टॉमस नॉर्टन, ये भी आपको याद रखना है। फिर है who is well known for heroic tragedy. Heroic tragedy के लिए कौन जाना जाता है? पहले नाम आया क्या इनका? आ, शायद नहीं आया। तो जॉन ड्राइडन को जाना जाता है हीरोइक ट्रेजेडी के लिए। नाइन्थ क्वेश्चन देखिए, a street car name Desire is a play of, ये नाटक किसने लिखा है? टेनेसी विलियम्स ने लिखा है। आपके सिलेबस में भी है, अभी तो वक्त ही नहीं है जो मैं इसे अपलोड करूं, लेकिन करना तो है ही मुझे, आ, अभी तो नहीं कर पाऊंगी, कोशिश करूंगी। तो ये टेनेसी विलियम्स का नाटक है। फिर the type of drama that mingles the tragic and comic elements, यानी वो नाटक जिसमें ट्रेजिक और कॉमिक एलिमेंट्स टुगेदर साथ में मिले होते हैं, is called, उसको क्या कहा जाता है? ट्रेजी कॉमेडी, है ना। शेक्सपियर ने बहुत लिखी है ट्रेजी कॉमेडीज, जैसे मर्चेंट ऑफ वेनिस मैंने आपको बताया, लेकिन एरिस्टोटल को बिल्कुल पसंद नहीं है। अरिस्टोटल इसके सख्त खिलाफ है कि ट्रेजी कॉमेडी नहीं लिखनी चाहिए। Who is called the father of poetic drama in England? England में पोइटिक drama का फादर किसको कहा जाता है? यहाँ जो नाम दे रखे हैं इनमें से तो सही नाम टी एस इलियट है, लेकिन टी ये जो पोइटिक drama है ये तो पहले से लिखा चला आ रहा था। यानी आप शेक्सपियर को पढ़ते हैं वो भी पोइटिक drama है, ब्लैंक वर्स में लिखा हुआ है। आप क्रिस्टोफर मार्लो को पढ़ते हैं, उसने ब्लैंक वर्स में लिखा है। तो ऐसा नहीं है कि पोइटिक drama नहीं था टी एस इलियट से पहले, पोइटिक drama तो था, लेकिन term poetic drama T S Eliot ने दिया, इसलिए उसको फादर ऑफ पोइटिक drama कहते हैं, क्योंकि टर्म उसने दिया है। ऐसा नहीं है कि उसी ने, हाँ उसने लिखे भी हैं, जैसे मर्डर इन the cathedral आपके सिलेबस में भी है, वो एक पोइटिक drama है। तो उसको इसलिए हम फादर ऑफ पोइटिक drama कह देते हैं क्योंकि टर्म उसने दिया है।
यहाँ जो ऑप्शंस दिए हैं उनमें जो सही ऑप्शन है वो टी एस इलियट ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which type of drama is written primarily for the purpose of reading only तो कौन सा drama है जो केवल पढ़ने के लिए लिखा जाता है, यानी परफॉर्मेंस के लिए नहीं लिखा जाता तो वो क्लोजेड drama है। पहले बात हो चुकी है उसके बारे में। Who is considered a father of problem play problem play का फादर किसको कहा जाता है? हेनरिक इब्सन को कहा जाता है। और इसको जो प्रॉब्लम प्ले है, उसको स्लाइस ऑफ़ लाइफ drama भी कहते हैं। कभी कभी इसको किचन सिंक drama भी कह देते हैं। तो ये दोनों टर्म मैंने आपके लिए नोट कर लिए हैं। कभी कभी पूछा जा सकता है कि प्रॉब्लम प्ले को और क्या कहा जाता है। तो स्लाइस ऑफ़ लाइफ drama या किचन सिंक drama भी कहा जाता है। और फादर इसके हेनरिक इब्सन। फिर है who coined the term problem play अब इस टर्म को किसने कॉइन किया? फादर तो हेनरिक इब्सन को कहा जाता है, लेकिन टर्म कॉइन किसने किया? यानी यूज़ किसने किया पहली बार? तो यहाँ जो ऑप्शंस दिए हैं उनमें तो सिडनी डंडी है, लेकिन जो जिसने दिया था एक्चुअली ये टर्म वो एफ़ एस बोआस उसका नाम है। तो आप दोनों अपने नोटबुक में नोट कर लीजिएगा। अब यहाँ जो दे रखा है अच्छा कहीं कहीं कुछ वेबसाइट्स पर इनका नाम भी दिया है, सिडनी डंडी। और कई जगह एफ़ एस बोआस का नाम दे रखा है तो आप दोनों का नोट कर लीजिएगा। और ईश्वर से प्रार्थना ये करते हैं हम लोग कि भाई ये दोनों ऑप्शंस में ना आए, क्योंकि एफ़ एस बोआस और सिडनी डंडी दोनों का नाम आ गया, तब तो हमारी मुसीबत हो जाएगी। तो दोनों नोट कर लीजिए। फिर who is called the pioneer of the drama of ideas तो पायोनियर होता है अग्रदूत, यानी आगे चलने वाला, शुरुआत करने वाला। तो drama ऑफ़ आइडियाज़ का पायोनियर किसको कहा जाता है? वो जॉर्ज बर्नार्ड शॉ को कहा जाता है। Who is called the father of comedy of humours comedy of humours के पिताजी कौन है? John Milton Ben Jonson, William Shakespeare, Christopher Marlowe. तो इनके पिताजी बेन जॉनसन हैं, है ना? कॉमेडी ऑफ़ ह्यूमर्स के लिए वही जाने जाते हैं। अच्छा ये दो क्वेश्चंस मैंने क्रॉस मार दिए क्योंकि मुझे जमे नहीं ये क्वेश्चंस और थोड़े कंफ्यूजिंग थे। अब हम सीधा क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पर आते हैं। Where did the theatre of absurd originate theatre of the absurd का जन्म कहाँ हुआ? फ्रांस में। याद रखिएगा इनको, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। Where did the expressionist drama originate Germany में एक्सप्रेशनिस्ट drama का जन्म जर्मनी में हुआ। थिएटर ऑफ़ the absurd का जन्म फ्रांस में हुआ। Who coin the term theatre of the absurd theatre of the absurd term coin किसने किया? मार्टिन एसलन ने। तीनों ही बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तीनों को अच्छे से याद कीजिएगा। अभी फ़र्स्ट यूनिट में मेरे पास इतने ही क्वेश्चंस हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस अगर मुझे और क्वेश्चंस मिलेंगे इस यूनिट के तो मैं अगले वीडियो में जब मैं सेकंड यूनिट का वीडियो आपके लिए अपलोड करूँगी MCQs का तो मैं उसमें इंक्लूड कर दूँगी और ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ। धन्यवाद।